गांधी जी का सपना था कि हमारा देश स्वच्छ हो, स्वस्थ हो। नमस्कार, मैं सोनू कुमार, आप देख रहे हैं Media Darshan. अभी मैं करगहर विधानसभा के करगहर ये स्टेडियम जो जगजीवन राम स्टेडियम के नाम से मशहूर है, और कैमरामैन से मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा और दृश्य दिखाया जाए जो तमाम जिले के जितने भी बड़े जनप्रतिनिधि हैं और Bihar के जितने भी बड़े जनप्रतिनिधि हैं, इसी जगजीवन राम स्टेडियम में आकर उसी स्टेज पर कार्यक्रम करते हैं। मैं कैमरामैन से चाहूँगा कि उस स्टेडियम को थोड़ा सा जूम करके दिखाया जाए। वहीं वो स्टेडियम है जहां पर Bihar के कई दिग्गज नेता यहीं वो स्टेडियम से आते हैं, चुनावी मैदान में उतरने के लिए बातें करते हैं और वहीं से संबोधित करते हैं, और यहीं पर वो जनता आकर इसी स्टेडियम में खड़ा होती है और लंबे लंबे भाषण देते हैं, वहीं मंच से फेंकना भी शुरू स्टार्ट कर देते हैं। मगर मैं अभी करगहर विधानसभा में मौजूद हूं और करगहर विधानसभा का दृश्य दिखाऊंगा, जो आपको दृश्य जो देखकर मतलब कि बहुत बुरा ही स्थिति इस विधानसभा का दिखेगा। कई विधायक आए और कई विधायक गए, और यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं मैं उनके बारे में भी बताऊंगा कि किस तरह से करगहर जो करगहर पंचायत है, इस पंचायत को रखा जा रहा है और किस तरह से यहाँ पर स्वच्छता के नाम पर लूट घसोट मची हुई है। कैमरे के माध्यम से मैं जूम करके थोड़ा सा दिखाने का प्रयास करूंगा। देख सकते हैं यही वो दृश्य है जो पूरा स्टेडियम जो जल जमाव की स्थिति से उत्पन्न हुई है, और यहाँ पे चार महीने तक, पाँच महीने तक कोई बच्चे खेल नहीं सकते हैं स्टेडियम में, और कोई यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जर्जर स्थिति है इस स्टेडियम का। मैं एक और बता, बात बता देना चाह रहा हूँ, ये करगहर का इकलौता स्टेडियम है जो जगजीवन राम स्टेडियम बोला जाता है, और मैं देख सकते हैं कि ये एकदम ऐसा लग रहा है कि ये जलाशय है, ये कोई बहुत बड़ा छः सात एकड़ में बहुत बड़ी तालाब है। और कैमरे के माध्यम से देख सकते हैं हरी भरी घास जो है जो पानी के ऊपर लगा हुआ है, और ये सारा जो आ, मतलब ये तालाब में तब्दील हो चुका है। कोई यहाँ पे स्थानीय लोग हैं, मैं उनसे बात करूंगा और बताऊंगा कि कुछ दिन पहले लोहिया स्वच्छ अभियान के तहत करगहर पंचायत को स्वच्छ बनाना था, और यहाँ पर डीएम साहब यहाँ पर आए हुए थे और यहीं पर ढाई महीना पहले आए हुए थे, और कई लाख रुपए खर्च भी किए गए हैं स्वच्छता के नाम पर, मगर स्वच्छ कहीं से भी नहीं है। गांधी जी का सपना था कि हमारा भारत स्वच्छ हो। और एक और बात बता देना चाहता हूं, प्रधानमंत्री जी के द्वारा 2019 में 2 अक्टूबर तक ओडीएफ को मुक्त कर देना था, यानी गंदगी की को मुक्त कर देना था। मगर देख सकते हैं कि मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूं कि देख सकते हैं कि कूड़े का अंबार इस स्टेडियम में लगा हुआ है। यहाँ के जनप्रतिनिधियों के कानों में जू तक नहीं रेंगती है। यहाँ के स्थानीय मुखिया सिर्फ जुमलाबाजी करते हैं, बड़ी बड़ी दावे करते हैं। लोहिया स्वच्छ अभियान के तहत इनके पर, इनके ऊपर गाड़ी भी खरीदी गई है और लाखों रुपए की देख सकते हैं कि बाल्टी वगैरह मतलब कि कूड़ेदान के लिए जहां पर लगाया जाना था वहां पर कूड़ेदान लोग नहीं फेंक रहे हैं और कूड़े को किस तरह से स्टेडियम में फेंक रहे हैं। कुछ स्थानीय लोग हैं, मैं इनसे बात करूंगा। करगहर विधानसभा का करगहर में इकलौता ये जगजीवन राम स्टेडियम है, जो यहाँ 20 किलोमीटर दूरी के तय करके बच्चे यहाँ पर खेलने के लिए भी आते हैं, कूदने के लिए भी आते हैं, दौड़ने के लिए भी आते हैं, मगर स्थिति इसकी बहुत ही जर्जर है। इसकी सच्चाई यह है कि यहाँ के जनप्रतिनिधि सिर्फ जुमलेबाजी करते हैं, कोई काम नहीं करते हैं। और ये जो स्टेडियम है तालाब जैसा तब्दील हो चुका है। यहाँ के कुछ स्थानीय नेताजी लोग ही हैं, मैं नेता ही बोलूँगा इनको, और ये राजद के कार्यकर्ता हैं और इनकी सरकार भी आ चुकी है। क्या नाम है भैया?
मेरा नाम मनोज यादव हुआ, जिला महासचिव आरजेडी।
जी। जी, जिला महासचिव आरजेडी, आपकी महागठबंधन की सरकार भी बन गई है। मैं सीधा सीधी तौर पे तीखे सवाल है मेरा, ये स्टेडियम जो करगहर विधानसभा के लिए और करगहर में इकलौता स्टेडियम है, क्या कहना चाहते हैं? काफ़ी जर्जर है।
हम्म, मैं ये कहना चाहूँगा कि Bihar सरकार महागठबंधन की जो नई नवेली सरकार बनी है, तो लोहिया स्वच्छता अभियान के तहत सरकार के माध्यम से इसी ब्लॉक के प्रांगण में अभी एक महीना पहले लाखों रुपए का सामान वितरित किया गया, जिसमें एक वाहन है, ई रिक्शा है, कचरा डालने के लिए हर घर घर बाल्टी, जिस कार्यक्रम का नाम दिया गया स्वच्छ पंचायत सुंदर गांव के तहत, माने लाखों रुपए की राशि यहाँ खर्च किया गया।
थोड़ा सा भीड़ हटाओ बाबू। हाँ। हम्म। हम्म। सुंदर गाँव हाँ।
लेकिन आज जो जगजीवन जगजीवन स्टेडियम का हालात है, तो मैं यहाँ के जनप्रतिनिधियों और जो प्रशासनिक तंत्र है, चाहे यहाँ का बीडीओ साहब हों चाहे सीओ साहब हों, उनके पैर के नीचे ही ये सारी चीज़ें हो रही है।
थोड़ा सा हटो बाबू तुम लोग,
उनको क्या ये दिखाई नहीं देता है कचरा? कि
थोड़ा सा इधर इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए। हाँ बताइए।
क्या ये कचरा उनको दिखाई नहीं देता है बीडीओ साहब को, सीओ साहब को?
हाँ। जी।
जब सरकार सरकार कोई गली गली में नहीं ना घूमती है, सरकार को अपने कार्यक्रम को धरातल पर उतारने के लिए उसका एक सिस्टम होता है। उस सिस्टम के तहत ब्लॉक पर प्रखंड विकास पदाधिकारी होते हैं और अंचलाधिकारी होते हैं और एक बीसी होते हैं। उनके तहत बीसीओ बीसी साहब के तहत ये सारी चीज़ बांटा गया और ये कूड़े कूड़े में कूड़ेदान में न रख करके और एक एक इस, एक इसका अस्थाई चयनित जगह भी हुआ होगा जहाँ की इसको ले जा करके डंप करना है।
डंप करना है। हाँ।
लेकिन आज ये डंप करने का जगह जगजीवन स्टेडियम बना हुआ है, ये बड़ी ही शर्म की बात है। और मैं आपके कैमरामैन, आपके माध्यम से मैं इस बात को सरकार तक पहुंचाना चाहूँगा और यहाँ के सोए हुए पदाधिकारियों के पास भी इस आवाज़ को पहुंचाना चाहूँगा कि यथाशीघ्र इस जगजीवन स्टेडियम को साफ सुथरा कराई जाए और सुंदर स्वच्छ जो गांव और पंचायत का नारा दिया गया है उसको धरातल पर उतारने का काम किया जाए।
एक मिनट, करगहर पंचायत की हकीकत यही है कि स्वच्छ करगहर पंचायत को बनाएंगे, सुंदर बनाएंगे। और यहीं पर डेढ़ महीना पहले ब्लॉक के प्रांगण में कार्यक्रम हुआ था, डीएम साहब का ब्लॉक के प्रांगण में कार्यक्रम हुआ था और कहा गया था कि ये प्रांगण में, ब्लॉक के प्रांगण में जो कार्यक्रम हुआ था लोहिया स्वच्छ अभियान के तहत यह कार्यक्रम हुआ था और उसमें लाखों रुपए खर्च किए गए थे, मगर लाखों रुपए खर्च जो धरातल पर अभी तक कोई अच्छा काम नहीं हुआ है और बल्कि कचड़े का अंबार बना हुआ है करगहर का पंचायत और यह स्टेडियम।
जी, हम लोग उसमें उपस्थित
क्या नाम है भैया?
अभी अभी ये
एक मिनट, एक मिनट, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर जयगोपाल सिंह, राजद का प्रखंड अध्यक्ष हैं करगहर का।
जी। जी जी जी।
हम लोग कहते कहते थक गए यहाँ के अधिकारियों से भी कि आप लोग जो फील्ड को भरवाइए, जगजीवन स्टेडियम को, और साफ सुथरा, लेकिन कोई सुन नहीं रहा है, कोई लोग।
जी। यहाँ मतलब कि सीधा सीधी तौर पे बताइए कि इसमें गलती किसकी है?
गलती
भ्रष्ट यहाँ की नेताओं की गलती है कि भ्रष्ट यहाँ के अधिकारियों की गलती है?
यहाँ के अधिकारियों की गलती है, भ्रष्ट जो अधिकारी बैठे हुए हैं उनका गलती है। सारा जो आता है पैसा सफाई के अभियान पर सारा चीज़ घोट लोग जाते हैं, आ, इस पर खर्चा नहीं करते हैं। इसमें बरसात में ब- भरा हुआ पानी देख रहे हैं कितना है, आ कचरा देख रहे हैं उधर कचरा भी लगा हुआ है, कचरा का माल। हम लोग कहते कहते थे, कल गए थे बीडीओ साहब के पास, बोले कि हम वो कचरा जो है लोग रोड के जरिए गिरा दे रहा है, उसको साफ सफाई कराइए। तो बोले कि जगह आवंटन नहीं है, से हमारा पावर ख़त्म हो गया है, सो वहाँ डीआरपीओ की कोई आया है नया, उससे उसका पावर हो गया है, आप लोग जाके उनसे भेंट।
डीपीआरओ।
हाँ डीपीआरओ, तो हम लोग डीपीआरओ के पास गए तो नहीं भेंट हुआ, तो हम लोग फिर चले आए।
स्थिति देख सकते हैं कि यहाँ करगहर जगजीवन राम स्टेडियम की क्या स्थिति है। सीधा सीधी तौर पे ये राजद के नेता हैं और इन लोगों का कहना है कि यहाँ के सबसे भ्रष्ट अधिकारी हैं। और कुछ लोग हैं, मैं बात करूंगा कि यहाँ के चार महीने में जो बरसात जैसे ही आता है और ये जो स्टेडियम है जलाशय में तब्दील हो जाता है और यहाँ के बच्चे कहाँ खेलने के लिए जाते हैं, कहाँ पर कूदने के लिए जाते हैं। क्या शिकायत है, क्या शिकायत है?
शिकायत ये है कि देखिए काम के लिए जैसे पैसा दिया गया है ब्लॉक से और यहाँ काम नहीं हो रहा है।
हाँ
जो, जो लोग यहाँ काम करते हैं, जिनको काम दिया गया है, उनसे अगर बोलिएगा कि भैया कचरा उठाइए, वो बोलता है कि हम नहीं उठाएंगे, हमारा वार्ड नहीं है।
हाँ,
मैंने ऐसे काम नहीं किया जाता। रोड पर सबका वार्ड है, सबको आना जाना है, रोज झाड़ू लगाना है, ये तो है ना, लेकिन किसी दिन नहीं हो रहा है। एक दिन बस हो रहा है, उसके बाद दस दिन के लिए, महीना के लिए बंद।
मतलब कि सफाई के नाम पर केवल फॉर्मेलिटी पूरा किया जा रहा है।
जो हम लोग का गली है इधर, आप मान लीजिए कि लोग आठ दिन के बाद आ रहे हैं। ये कचरा तो डेली होता है घर में, डेली होता है, लेकिन डेली कचरा हम लोग कहाँ बिके, डेली उठाना है।
हम्म, उनको डेली उठाना है, डस्टबिन से उठा के ले जाना है।
करगहर जो बाजार है, मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ, करगहर जो बाजार है और करगहर बाजार का यानी कि करगहर पंचायत का सबसे बड़ा गांव करगहर ही है और करगहर बाजार है। और करगहर का जितना कचरा है डंपिंग कहाँ होता है तो जगजीवन राम स्टेडियम में।
मतलब ये कितनी शर्मनाक है कि सोच सकते हैं कि जो ये धरोहर माना जाता है करगहर ब्लॉक का और करगहर प्रखंड का इकलौता ये स्टेडियम है, मगर कचरे का डंपिंग करगहर के जगजीवन राम स्टेडियम में ही किया जाता है। ये दुर्भाग्य है हमारे देश का, दुर्भाग्य है हमारे Bihar का और दुर्भाग्य है हमारे करगहर विधानसभा का और दुर्भाग्य हमारे करगहर प्रखंड का, जो इतने भ्रष्ट यहाँ के अधिकारी हैं और यहाँ के जनप्रतिनिधि हैं। कुछ और लोग हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूँ। चार महीने आप लोग खेलने कहाँ जाते हैं?
कहीं नहीं खेलते हैं, फील्ड भरा पड़ा है तो कहाँ खेलेंगे हम लोग।
अच्छा, फील्ड भरा पड़ा है। जो बच्चे आर्मी की तैयारी कर रहे हो, बीएसएफ की तैयारी कर रहे हो, Bihar पुलिस की तैयारी कर, कहाँ दौड़ते हैं वो?
वो सब तो रोड पे ही दौड़ते हैं।
रोड पे ही दौड़ते हैं।
हाँ एक ब्लॉक है उसमें ब्लॉक में दौड़ते हैं ब्लॉक में भी जगह है बट इसमें नहीं दौड़ पाते कैसे पूरा पानी भर जाता है कचरा रहता है नहीं दौड़ पाते हैं सब।
यहाँ के जो स्थानीय मुखिया हैं उनसे कभी आप लोग बात किए हैं कि नहीं कि हम लोगों के लिए कोई जगह चाहिए खेलने खेलने का जो जगह है, यहाँ जो जो जलाशय जैसा तब्दील हो चुका है, पानी भर चुका है स्टेडियम में, कभी बोला गया है कि नहीं?
बड़े लोग बोलते हैं उनका सुनते नहीं तो हम लोग का कौन सुनेगा। जो बड़े लोग हैं हमारे गार्जियन वो लोग बोलते हैं उनका कोई सुनता नहीं तो हम लोग का कौन सुनेगा।
ये कचरा डंपिंग यहाँ पर क्यों किया जाता है? कौन करता है कचरा डंपिंग?
कचरा डंपिंग कोई नहीं कचरा ले जाने वाला आएगा तो कचरा कोई डालेगा नहीं। कचरा ले जाने वाला आता नहीं सब तो कैसे करेगा कोई।
मतलब कचरा कोई उठाता नहीं है।
उठाता है सब हफ़्ते में आता है रोज़ रोज़ आएगा तभी तो रोज़ रोज़ साफ़ होगा।
क्या नाम है आपका?
मोहम्मद आरज़ू।
जैसे कि अभी आपने सुना कि यहाँ के स्थानीय लोगों का सीधा सीधी तौर पर कहना है कि यहाँ के सबसे भ्रष्ट यहाँ के जनप्रतिनिधि और अधिकारी हैं। अगर जनप्रतिनिधि और अधिकारी की संज्ञान लेते तो इस तरह से यह स्टेडियम नहीं होता। मैं बता दूं कि बच्चों की काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है और जो कूड़ा, जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं कि जो लोहिया स्वच्छ अभियान के तहत कूड़ा को कचड़े में, कचड़े वाला जो जो होता है उसमें डंपिंग करना था, मगर कचड़े को डंपिंग कहाँ किया जा रहा है तो कचड़े को सीधा सीधी डंपिंग लाकर यहीं पे जगजीवन राम स्टेडियम में कर दिया जाता है। और यहाँ के लड़के जो हैं दर दर भटकते रहते हैं खेल के लिए, और जैसे कि बहाली आती है पुलिस की, उस बहाली के लिए भी रोड पे डालते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों ने बताया कि यहाँ की जो समस्या है सबसे बड़ा स्टेडियम का समस्या है और बच्चे, दुर्भाग्य है कि हमारे विधानसभा और हमारे ब्लॉक में स्टेडियम रहते हुए भी बच्चे को रोड रोड का सहारा लेना पड़ता है। तमाम ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं Media Darshan से सोनू कुमार, धन्यवाद।